आईए सुने का रिक्रम हवा महल आज हवा महल में सुनिये मुम्ताज शकेप की लिखी छलकी दर्द का हद से गुजर जाना निर्देशक मदन शर्मा ओफो आज फिर सुबह ही सुबह कोई आधम का लगता है यह एडिटोरियल आज भी पूरा नहीं होगा खोलते हैं भाई खोलते हैं जरा दम तो लीजे यह दर्वाजा है कोई तान पुरा नहीं क्या आप इसे बजाते ही चले जाए यह लीजे खुल गया दर्वाजा हैं अरी आप यह यानि कि बुखारी साहर जी हाँ मैं बुखारी हूँ लेकिन यह आपको मुझे देखते ही एकदम बुखार क्यों चड़ गया वो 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 मैं मैं समझे थी कि आप दफ्तर आपका मतलब है कि इस तरह के हमले दफ्तरों में नहीं होते जी नहीं जी नहीं मैं तो दरसल मेरा मतलब है मैं तो आपके हाँ हाँ टेलिफोन करने आए थी क्या कहा टेलिफोन यानि के हमारे यहां और टेलिफोन जी हाँ जी हाँ मैं वो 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 यानि के हम आपके नए पड़ासे हैं मुझे मिसिस बाफना कहते हैं बेशक बेशक आप मिसेस बाफना हैं लेकिन मुहतरमा शायद आप भूल रही है कि आपके यहां एक अदर टेलीफोन पहले ही मौजूद है बाफना साब जब दफ्टर जाते हैं न तो वो घर के टेलीफोन में टाला डाल जाते हैं उनका ख्याल है कि मैं बाते बहुत करती हूँ बात दरसल ये है मैडम कि आपकी पती देव बेचारे सिर्स टेली फुन में ही ड्ला डल सकते हैं रही आपके मुठी बात तो उसे तो व Мих Farei से तो बेचारे सिर्स निहार ही सकते हैं जी यह मैं भी मैं आपका मतलब नहीं समझही आप तो सिर्फ इतना समझनी की कोशिश कीज़े मैडम कि ये मकान एक सीधे सची अख़ार के एडिटर का है भला यहाँ टेली फून कैसे लग सकता है ओ सौरी श्रमा कीजिए अच्छा तो बे चलते हूं नमस्ते ओ फो हद हो गई ये ओरते ना तो खुद चैन से बैठ सकती है और ना बेचारे मर्दों को बैठने देती है अच्छी सुनते हो ये लीजी ये सामने से एक और तूफानी जोका चला आ रहा है अच्छी आप सुन रहे हैं ना कि मैं तो दिन से क्या कह रही हूं जी हाँ सुन रहा हूँ ये ही क्या आप चीख रही है आपका मतलब है मैं आप से ज्यादा चेकती हूँ महतरा मा मर्द की आवास तो शादी करते ही बैठ जाती है वो बेचारा भला इतने उचे सौरों में कहा बोल सकता है देखे जनाब या तो आप मेरे पात पर ध्यान देजे नहीं तो मुझसे बुरा कोई नहोगा और आप भी सुन लीजे जनाबा आजकल इस घर में सिवाए आपकी भाई-भाई के मुझे और कुछ सुनाई नहीं देता है आपका मतलब है मैं भाई-भाई करती हूँ जी नहीं आप तो ठुमरी और दादरा गाती है क्या क्या आप नहीं जानते इस घर में कितने मच्चर है जो जो मुझे रात पर नहीं सोने देते चलिए मच्चर आपको सोने नहीं देते और मौतरमा आपकी इस भिन-भिन ने मेरी नी दोड़ा रखी है मैं पूसती हूँ इसका कोई इलाज भी है नहीं बिल्कुल नहीं कहते हैं औरत की इस भिन-भिन का कोई इलाज नहीं ओफ ओफ आप मेरे बातर पर काम क्यों नहीं जाड़ते सुनिए मुझे मच्चर दानी चाहिए ये कई दिनों से आपने मच्चर दानी की रटक्यों लगा रखी है आखिर आप मच्चर दानी का करेंगी क्या कुछ नहीं आपके लिए कुछ मच्चर पकड़ूगी बस रोच यहीं पूछ कर रह जाते हैं देखो मैं कहता हूँ बेगम आजकर इस मच्चर दानी से कोई फायदा नहीं क्यों फायदा क्यों नहीं है इसलिए बेगम rocking आप ठेरे शमय हुस्म और यह जो मच्चर हैं ना यह मच्चर दानी में भी आप परवानवार तूटेंगे मैं पूछ्ते हूँ आप मच्छर दानी लाकों देते हैं या नहीं छोड़िये चोड़िये भी ये सब बेकार चीज़ें हैं क्यों बेकार के चीज़ें क्यों हैं इसलिए कि आजकल के मच्छर इतने बूदम नहीं जितने के पुराने जबाने के सीधे-सादे लोग हुआ करते थे आज की ये जो मच्छर हैं वो मच्छर दानी में भी बड़ी चाला की से गुस्पेट कर सकते हैं और उसके बात? उसके बात ये अपने भाषणों की भिन भिन से लोगों की नी दोडा देते हैं और जो बे खबर सोय रहते हैं उनका खून चूसते हैं तेखी जी, इस वक्त मैं आपसे अपने ख़र के मच्छों के बाते कर रही हूँ और मैं भी आपसे विदेशी मच्छों की बात नहीं कर रहा हूँ ओफ ओफ मेरी को समझ में नहीं आता इन मच्छों के डिप्लो में से आप पिल्कुल नहीं समझ सकती मेरे खुदा मैं तो तग आ गई हूँ ऐसे मच्छरों से आप ही क्या सारा मुल्क परेशान है मुहतरमा मैं कहते हूँ आप ये बेटों के पाते छोड़ के साथ साथ क्यों नहीं कह दे दे कि मच्छर दानी खरीतना मेरे पसके बात नहीं है मेरा ख्याल है बेगम इस मच्छर दानी के आने से पहले आप एक काम कीजिए वो क्या आप घर के हर कौने में जाकर ये देखिए कि ये सारे मच्छर जमा होकर कौन से कौने में खुफिया मीटिंग कर रहे हैं खुफिया मीटिंग जी हाँ खुफिया मीटिंग और ये भी जानने की कोशिश कीजे कि इतने चालाक और खतरनाक मच्छर हमारे घर में आए कहां से हैं जिन्होंने आज हमारी नीन दोडा रखी है इसका मतलब है आप मेरी बिलकुल नहीं सुनेंगे मेरी आज तक किसमें सुनी है क्यों आप तो कहते हैं मैं बोलता ही नहीं हूँ किसने कहा मैं नहीं बोलता जिस दिन से हाथ में ये कलम लिया है उसी दिन से चोर बाजारी, जखीरा, अंदोजी, मिलावट, महगाई, रिश्वत, सतानी और इस गुन्डागर्दी के खिलाफ बराबर बोल लाँ लेकिन लफसों की सच्चाई के चितने चराख चला रहा हूँ जूट और दगाबाजी का अंधेरा उतना ही पढ़ रहा है चीखते चीखते मेरी जबान सुक गई लेकिन ये चूटे फरेबी और ठानले बाज लोग बराबर फूलते जा रहे हैं ये सब तुम्हारी अपनी कमजोरी है बुखारी वरना तुम भी आज फूल कर कुपपा हो गए होता कौर हरी हर तुम हाँ मैं हूँ तुम्हारा जिक्री दोस्त हरी हर परवाना देख लीजे सितारा बेगम मैं कह रहा था ना क्या आज कल ऐसे ही घटिया फिस्म के मच्चर अपने आपको परवाना कहते हैं आप बुखारी की बातों पर मत जाएए भावी अब आप जाने और आपकी दोस्त मैं चली क्या भे ओं मंगोली मच्चर आखिर तुम इस वक्त मुझे डिस्ट्रब करने क्यों आयो देखो भी बुखारी मैं इस वक्त तुमारे घर में यानि के दूद दही और घी की नदिया बहाने की तरकीब बताने आया क्या मतलब मतलब ये कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ इसलिए तुम्हारे वास्ते एक अदद भैस का इंतिजाम करके आया हूँ अमा तुम भैस पाल लो अबे परवाने मुझे एक अदद दीवी नहीं पल लही है तुम भैस की बात करते हो लेकिन मैं तुमसे दूद देने वाली भैस की बात कर रहा हूँ मगर ऐसी भैस तुम कहां से ला कर दोगे भैसाराम के यहां से भैसाराम भैसाराम जिसकी बेटी कठा कली से मैं मैं प्यार करता हूँ अबे ओ परवाने मैं कहता हूँ पहले जाके अपनी सहत बनाओ बेटा इसक में आजकल कुष्टी भी लड़नी पड़ती है तारीख गवा है बुखारी कि मजनु और फरहाद की भी कोई खास सहत नहीं थी शायद इसलिए तुम्हारी आज पूरी नसल सहत के मामले में मजनु नजर आती है मैं कहता हूँ बुखारी कि मैं कथकली के बिना जिन्दा नहीं रह सकता हाई जिन्दा तो आप उस वख भी नहीं रहेंगे भर्फुरदार जिस दिन कथकली के बाप को आपकी इस इशक का पता चलेगा वो तो आजकल मुझ पर लक्टू हुरा है अच्छा अच्छा ठीक है खुरा होगा लग्टू लेकि देखो यार इस वाद मुझे बहुत जरूरी काम है इस वाद मुझे परिशान मत करो जाओ चलो फूटो यार जाओ यार यार अच्छा जरूरी सुनो तो यार कल जब मैंने कथक अली के बाप के सामने अपनी एक नजम सुनाई तो जानते हो बैसर हम क्या बोला यही कि भैस के आगे अब और बीन मत बजाओ नहीं बहारी नहीं बलके उसने कहा कि कल सवेरे यही नजम मेरी भैसों के बाड़े में आकर सु और तुम बराबर उसके सामने अपनी बीन बजा रहे थे नहीं बहारी नहीं अर्ज किया है वो मेरी नजम सुनते ही एक तरफ रख के बालटी एदूद मुझसे बोला बड़ी महाबत से परवाने तुम सवफी सदी काम के एक अजीम बेंशायर हो और ये कहकर ये कहकर उसने मेरा मुँ चूम लिया और उसके बाद यकेन उसको उल्टे हो गई हर्गिस नहीं बलके भैस रामने खुश ओकर कहा कि आज उसकी भैस ने पूरे एक महीने के बाद सत्रा किलो डूद दिया है क्या मतलब भैसा राम का कहना है कि अग आदमी के बजाए भैसों को नजमिया खसल सुनाई जाए तो खाली ताद ही नहीं बलके ज्यादा से ज्यादा दूद्ध भी जा सकती है अच्छा देखो परवाने तुम बहुत हिन हिना लिए तुमने मुझे बहुत परिशान कर दिया अब तुम यहां से चले जाओ पुखारी स्दमा हो जाओ यहां चलो पुखारी बेगम बुखारी ओ मिसिस बाफ्रा आए आए मैं आपके कर रही थी अच्छा वह आप आगए अरे पर तो पहले भी आई थी लेकिन यहां आपके वो बाइगाड आपके वो तो बहुत तीक हैं बेगम बुखारी मेरे तो उनक सामने च्छके ही छुट गए देख लिया ना आप में एक तो पती और दूसर जैनलिस्ट यानि कि करेला और बोड़ी नीम चड़ा पाई गौड यह इंटलेक्शन पती बहुत ही खतरनाक होते हैं मिस्स बुखारी मिस्स बाफना आप मुझे तो कोई और नई तरकीब बताएं इस तरकीब से तो उनके कानों पर जूब नहीं रहनती अरे आप हिम्मत नहारी है मिस्स बुखारी यही तरकीब इस्तवाल कीजिए यानि कि रोज दबा कर एक फर्माईश करती जाएं इसी तरह ऐसे मर्दों में घरलू जिम्मेदारी का एहसास प्यदा होता है लेकिन लेक आप में नके डाल देजिए भाहाँ खूब चरी मतीजी बहुत खूब अरे आप फिरा गए यानि ये आप हैं तो यह है वो बाहर का जहरीला ज्छोंका जो आजकर हमारे घर में हवा खराब कर रहा है अच्छा तो मैं चलते हो मिस्स बुखारी अरे अरे सुने तो मिस्स बा होने की वज़ा क्या है बाहर के लोगों की डखल अंदाजी ही घर और मुल्क के अम चेन को बर्बाद करती है ठीक है मैं सबसे पहले ऐसे ही खतरनाक मच्छरों की खबर लूँगा जो अपने घर की मच्छरदानी में च्छेद करने पर तुले हुए है अरे अरे आपका जा मिस्टर बाफना के दफ्तर वहां किसलिए उनसे ये कहने के लिए कि ताला सिर्फ टेलेपोन में नहीं अपनी शिरीमती के मूह में भी डालकर जाया कीजे अजी सुनिए अभी आप सुन रहे थे जलकी दर्द का हत से गुजर जाना लेखक मुम्ताज शकीब लिर्देशक मदन शर्मा ये आकाश्वानी जैपूर की प्रस्तुती थी जालकर जादेशक मुम्ताज शर्मा ये लियर है